हेलो स्टूडेंट्स, हम कर रहे थे मल्टीप्लायर। लास्ट सेशन में हमने इसकी डायनामिक वर्किंग की एंड अपने इस सेशन में हम theory of multiplier में करेंगे determinants and leakages of multiplier. Meaning अगर मल्टीप्लायर प्रोसेस वर्क करती है, मल्टीप्लायर प्रोसेस किसके ऊपर डिपेंड करती है, मल्टीप्लायर को वर्क करने के लिए कौन सी कंडीशंस हैं वो होनी चाहिए, तभी जाकर मल्टीप्लायर है अपनी वर्किंग करेगी। अगर marginal propensity to consume constant है, हम कहते हैं मल्टीप्लायर है, मल्टीप्लायर एमपीसी के ऊपर डिपेंड करता है। अगर एमपीसी 0.5 है तो मल्टीप्लायर की वैल्यू डबल हो जाएगी, 2 होगी। एंड अगर ये प्रोसेस कंटिन्यू रहती है तो इससे क्या होता है, मल्टीप्लायर की वजह से इनकम है बहुत फास्ट रेट पर ग्रो करती है। लेकिन मल्टीप्लायर को वर्क करने के लिए भी कुछ लिमिटेशंस हैं, कुछ अजम्पशंस हैं, उनके ऊपर बेस्ड हैं। उनकी कंडीशंस को अगर फुलफिल कर पाएगी तभी मल्टीप्लायर है वो वर्क कर पाएगा। तो इसीलिए हम इसके डिटर्मिनेंट्स और Limitations of Multiplier करते हैं। अगर हम लिमिटेशंस कह रहे हैं, लिमिटेशंस क्यों कह रहे हैं, क्योंकि मल्टीप्लायर है इसकी वर्किंग के ऊपर कुछ फैक्टर्स हैं जो इसकी ग्रोथ को हिंड्रेंस कर देते हैं, वो हाइड कर देते हैं। तो ये बन गई लिमिटेशंस। एंड जे फैक्टर अगर अवेलेबल होंगे तभी मल्टीप्लायर वर्क करेगा। तो ये कौन कौन से हैं? First one is availability of consumer goods. अगर इकोनॉमी में सफिशिएंट कंज्यूमर गुड्स हैं, अगर उसकी अवेलेबिलिटी है तभी जाकर मल्टीप्लायर वर्क करेगा। अगर मान लो इन्वेस्टमेंट होती है, इन्वेस्टमेंट से इनकम इंक्रीज होगी, इनकम के इंक्रीज होने से कंजम्पशन इंक्रीज होगी। अगर कंजम्पशन इंक्रीज हो रही है तो उसके लिए डिमांड तो भी इंक्रीज हो रही है, डिमांड कंज्यूमर गुड्स की इंक्रीज होगी। तो इसीलिए पहले इकॉनमी में अपनी इंक्रीज डिमांड को मीट करने की कैपेसिटी भी होनी चाहिए। इसीलिए इसको कहते हैं अगर इकोनॉमी में कंज्यूमर गुड्स अवेलेबल होंगी तभी जाकर ही मल्टीप्लायर है वो अच्छे से वर्क कर पाएगा। Number 2, existence of less than full employment level. Meaning अगर इकोनॉमी में फुल एम्प्लॉयमेंट लेवल एग्जिस्ट करेगा तो मल्टीप्लायर है वर्क ही नहीं कर पाएगा। क्योंकि अगर अंडर एम्प्लॉयमेंट होगा, अंडर एम्प्लॉयमेंट की कंडीशंस में क्या होता है, जब भी एग्रीगेट डिमांड इंक्रीज होती है, एग्रीगेट डिमांड क्यों इंक्रीज हुई, because of investment. तो इसकी वजह से इन्वेस्टमेंट इंक्रीज होती है, इनकम इंक्रीज होती है एंड आउटपुट भी इंक्रीज होता है। आउटपुट इंक्रीज होगा, आउटपुट के इंक्रीज होने से ही इकॉनमी की जो डिमांड्स है वो फुलफिल हो पाएंगी। अदरवाइज क्या होगा, प्राइसेस इंक्रीज हो जाएंगे जिसका बेनिफिट नहीं हो पाएगा। तो फुल एम्प्लॉयमेंट नहीं होनी चाहिए, अगर अंडर एम्प्लॉयमेंट होगी तभी मल्टीप्लायर वर्क कर पाता है। Number third, steady flow of investment. जो इन्वेस्टमेंट है, इन्वेस्टमेंट ऐसे नहीं है एक बार हमने इन्वेस्टमेंट कर दी उसके बाद हम इन्वेस्टमेंट ही ना करें। जैसे डायनामिक मल्टीप्लायर में किया था, single dose of investment and continuous injections of investment. अगर हम सिंगल इंजेक्शन लगाते हैं, एक टाइम ही क्या करते हैं, इन्वेस्टमेंट करते हैं, तो जो इन्वेस्टमेंट की वजह से इनकम इंक्रीज होती है, कुछ टाइम बाद वो अपने पुराने लेवल पर आ जाती है, तो जो प्रोग्रेसिव पाथ है डाउनवर्ड हो जाता है। इसीलिए स्टेडी फ्लो की बात कर रहे हैं। स्टेडी फ्लो का मीनिंग है कॉन्टिन्यूस इंजेक्शंस ऑफ इन्वेस्टमेंट होने चाहिए। अगर कॉन्टिन्यूस इंजेक्शन हो गए तो जो इनकम जनरेशन पाथ है वो अपवर्ड स्लोप होती है। इसीलिए स्टेडी फ्लो की जे अजम्पशन लेते हैं, जे Limitations लेते हैं, अगर जे लिमिटेशन, अगर जे कंडीशन फुलफिल नहीं होगी तो इन्वेस्टमेंट है इसकी वर्किंग भी प्रॉपर नहीं हो पाएगी। Next is net increase in expenditure. जब भी इकोनॉमी में इन्वेस्टमेंट होती है, इन्वेस्टमेंट होने से इनकम इंक्रीज होती है, तो इनकम कुछ प्रोपोर्शन है वो खर्च हो जाता है, स्पेंड हो जाता है। तो ये कहते हैं जो एक्सपेंडिचर है वो एक्सपेंडिचर क्या होना चाहिए, नेट इंक्रीज होना चाहिए। ऐसा नहीं है अगर आपकी इनकम इंक्रीज होगी, इनकम के इंक्रीज होने से आपके देश की जो गवर्नमेंट है वो टैक्स है, टैक्सेस को इंक्रीज कर दे। अगर टैक्सेस इंक्रीज हो जाएंगे तो क्या होगा, डिस्पोजल इनकम है वो क्या हो जाएगी, रिड्यूस हो जाएगी। डिस्पोजल इनकम क्या होती है, एक कंज्यूमर, मान लो मेरी इनकम है, मेरे इनकम में जितना भी मैंने अर्न किया है सभी की सभी इनकम मैं खर्च नहीं कर सकती, इसके ऊपर मुझको टैक्स भी देना है। अगर मान लो मैं 10 लाख अर्न कर रही हूँ और उस पर 1 लाख टैक्स दे दिया तो मेरी डिस्पोजल इनकम कितनी रहेगी, 9 लाख रहेगी। उसी तरह पूरी इकॉनमी में टैक्स इतनी इंक्रीज नहीं होनी चाहिए कि डिस्पोजल इनकम है वो रिड्यूस हो जाए। अगर डिस्पोजल इनकम इंक्रीज करेगी तभी तो नेट इंक्रीज इन एक्सपेंडिचर होगा। अगर एक्सपेंडिचर इंक्रीज होगा, डिमांड इंक्रीज होगी, आउटपुट इंक्रीज होगा, एम्प्लॉयमेंट जनरेट होगी, तभी तो मल्टीप्लायर है वो वर्क कर पाएगा। Next is net increase in investment. Investment भी नेट इंक्रीज होनी चाहिए। ऐसा नहीं है कि हमने एक बार इन्वेस्टमेंट कर दी उसके बाद इन्वेस्टमेंट नहीं करे, एंड एक सेक्टर में इन्वेस्टमेंट कर दी, सेकंड सेक्टर है उसमें इन्वेस्टमेंट को विड्रॉ करा लिया।
जितने भी सेक्टर्स हैं सभी सेक्टर्स में इन्वेस्टमेंट होनी चाहिए। अगर मान लो हम कह रहे हैं पब्लिक सेक्टर है, गवर्नमेंट है, वो इन्वेस्टमेंट कर रही है, तो इस वजह से प्राइवेट सेक्टर की इन्वेस्टमेंट कम नहीं होनी चाहिए। अगर एक सेक्टर ने इन्वेस्टमेंट इंक्रीज कर दी और दूसरे रिड्यूस कर दी तो क्या होगा, इन्वेस्टमेंट तो सेम रहेगी। इसीलिए जितने भी सेक्टर्स हैं सभी सेक्टर्स में और सभी क्या करेंगे, इन्वेस्टमेंट करेंगे, तभी जाकर नेट इंक्रीज होगा इन्वेस्टमेंट में। अगर नेट इंक्रीज इन इन्वेस्टमेंट होगा तभी हमारी इनकम जनरेट होगी, मल्टीप्लायर वर्क कर पाएगा। Next is closed economy. Closed economy कौन सी इकोनॉमी होती है जिसमें कोई भी फॉरेन ट्रेड नहीं होता, एक्सपोर्ट नहीं होती, इंपोर्ट नहीं होती, ऐसी इकोनॉमी को हम कहते हैं क्लोज्ड इकोनॉमी। अगर इकोनॉमी क्लोज होगी, अगर डिमांड इंक्रीज होगी तो मुझे अपनी इकोनॉमी से ही मीट करनी है। अगर हम फॉरेन ट्रेड करते हैं, डिमांड इंक्रीज होगी तो इंपोर्ट ही इंक्रीज हो जाएंगी। अगर इंपोर्ट इंक्रीज हो गई तो डिमांड इंक्रीज का बेनिफिट ही नहीं मिलेगा हमारी इकोनॉमी को। इसीलिए अज्यूम क्या करते हैं, क्लोज्ड इकोनॉमी को। Next is constant marginal propensity to consume. जो मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम है ये कांस्टेंट होनी चाहिए, तभी तो हमको पता चलेगा कि मल्टीप्लायर वर्क कर रहा है या नहीं कर रहा है। अगर marginal propensity to consume decrease कर जाएगी, डिक्रीज करने से मल्टीप्लायर की वैल्यू भी रिड्यूस कर जाएगी, क्योंकि इन दोनों का डायरेक्ट रिलेशनशिप है। Next is industrialised economy. जो मल्टीप्लायर है एग्रीकल्चर सेक्टर में ज़्यादा वर्क नहीं कर पाता, तो इसके लिए जी क्या मानते हैं, जो एडवांस्ड इकोनॉमीज हैं, जो कैपिटलिस्ट इकोनॉमीज हैं, जो इंडस्ट्रियलाइज्ड इकोनॉमीज हैं, इनमें डेवलपमेंट होनी चाहिए, इनमें इन्वेस्टमेंट होनी चाहिए, क्योंकि जब भी इंडस्ट्रियलिस्ट इकोनॉमी में इन्वेस्टमेंट होती है, उसके इन्वेस्टमेंट होने से इनकम इंक्रीज होगी, कंजम्पशन इंक्रीज होगी और डिमांड को फुलफिल करने की कैपेसिटी भी इंडस्ट्रियलाइज्ड इकोनॉमी के पास होती है। एग्रीकल्चर सेक्टर में क्या है, ये तो नेचर के ऊपर डिपेंड करती है, डिमांड इंक्रीज होती है लेकिन सप्लाई इमीडिएटली इंक्रीज नहीं हो सकती, वो किस में हो सकती है, इंडस्ट्रियलाइज्ड इकोनॉमी में ही होती है। Next is surplus capacity in consumer goods industry. जो कंज्यूमर गुड्स इंडस्ट्रीज हैं, इन गुड्स इंडस्ट्रीज में सरप्लस कैपेसिटी होनी चाहिए। इसका मीनिंग क्या हुआ, अगर डिमांड इंक्रीज होती है, डिमांड के इंक्रीज होने से जो इंडस्ट्रीज है वो इमीडिएटली प्रोडक्शन को इंक्रीज कर पाने की कैपेसिटी में हो, तो जो आज के टाइम में हमारी कॉस्ट कर्व होती है, पहले ट्रेडिशनल यू शेप होती थी, लेकिन आज के टाइम में जो कॉस्ट कर्व है वो क्या है, सोसर शेप बन जाती है, जिसमें जो जो कैपेसिटी है जो एक्सेस कैपेसिटी कहलाती है। जो जो एक्सेस कैपेसिटी है, जब डिमांड इंक्रीज होती है तो इस कैपेसिटी तक भी प्रोडक्शन हो जाती है। जब प्रोडक्शन इंक्रीज हो जाएगी तो क्या होगा, एक इकोनॉमी की डिमांड फुलफिल हो पाएगी।
Next is availability of other factors of production. जो अदर फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन है, अदर रिसोर्सेज हैं, वो भी अवेलेबल होने चाहिए। नेचुरल रिसोर्सेज हैं वो भी अवेलेबल होने चाहिए। रॉ मटेरियल है वो भी अवेलेबल होना चाहिए। Factors of production land, labour, capital, entrepreneur है वो भी अवेलेबल होने चाहिए, तभी तो जाकर प्रोडक्शन इंक्रीज हो पाएगी। इसीलिए अगर इकॉनमी में फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन अवेलेबल नहीं है तो मीनिंग फुल एम्प्लॉयमेंट है। अगर फुल एम्प्लॉयमेंट होगा तो प्रोडक्शन इंक्रीज नहीं होगी। एंड इसके अलावा रॉ मटेरियल की भी अगर स्केर्सिटी है तो प्रोडक्शन नहीं हो सकती, ऑल्दो इकोनॉमी में अंडर एम्प्लॉयमेंट क्यों ना हो। Next is no change in distribution of income. Meaning अगर इकोनॉमी में जो इनकम की डिस्ट्रीब्यूशन है वो चेंज हो गई तो हमें नहीं पता मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम है वो इंक्रीज होगी या डिक्रीज होगी, लोगों की हैबिट्स कैसे चेंज होंगी, तो इस तरह हम इसका इम्पैक्ट नहीं स्टडी कर पाएंगे। इसलिए अज्यूम क्या किया जाता है कि डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम है जे क्या होनी चाहिए, कांस्टेंट होनी चाहिए। अगर जे कांस्टेंट होगी तभी इकोनॉमी में मल्टीप्लायर है वर्क कर पाएगा। And next one is no change in prices. Prices में कोई भी इंक्रीज नहीं होना चाहिए। अगर हम कहते हैं एग्रीगेट डिमांड इंक्रीज होगी, डिमांड के इंक्रीज होने से अगर प्राइसेस भी इंक्रीज हो जाएं तो मीनिंग क्या हुआ, जो मेरी डिमांड इंक्रीज हुई है, डिमांड किस वजह से इंक्रीज हुई है, because of investment. Investment increase होने से मेरी इनकम इंक्रीज हो गई, इसीलिए मेरी डिमांड इंक्रीज होगी। अगर प्राइसेस इंक्रीज हो जाए, जो क्वांटिटी मैं पहले परचेज कर रही थी अब उसी क्वांटिटी को परचेज करने के लिए मुझे ज़्यादा मनी खर्च करनी पड़ी है, तो इसका मीनिंग क्या हो गया, ज़्यादा बेनिफिट नहीं मिल रहा, क्योंकि इन्फ्लेशन की वजह से क्या हो रहा है, जो कंज्यूमर की रियल गुड्स की डिमांड है वो इंक्रीज नहीं हुई है। तो इसीलिए प्राइसेस क्या होने चाहिए, कांस्टेंट होने चाहिए, इनमें ज़्यादा चेंज फ्लक्चुएशन नहीं आनी चाहिए। And last one is time lag existence. Time lag existence का मीनिंग है जब भी हम इन्वेस्टमेंट करते हैं, इन्वेस्टमेंट करने से इमीडिएटली कभी भी हमारी इनकम इंक्रीज नहीं होती है, इसमें टाइम लैग पाया जाता है। जैसे हमने वर्किंग की थी, वर्किंग में डायनामिक वर्किंग में फर्स्ट राउंड में इन्वेस्टमेंट करते हैं, सेकंड, थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ, उसके बाद क्या होती है, हमारी इनकम इंक्रीज होती है। तो ये टाइम लैग है, इसको अज्यूम करते हैं। तो जी होगी डिटर्मिनेंट्स। डिटर्मिनेंट्स क्यों होगी, क्योंकि जी फैक्टर ही क्या करते हैं, मल्टीप्लायर को अफेक्ट करते हैं। अगर जी कंडीशन अवेलेबल ना हो तो मल्टीप्लायर वर्क नहीं करेगा, इसलिए जी Limitations भी होंगे। और इसमें हम कुछ अज्यूम भी कर रहे हैं कि अगर जी कंडीशंस होंगी तभी मल्टीप्लायर वर्क करता है, इसीलिए हम इसको अजम्पशंस हैं वो भी कह सकते हैं कि मल्टीप्लायर को वर्क करने के लिए कौन-कौन सी अजम्पशंस हैं, कौन-कौन सी कंडीशंस हैं वो प्रिवेल होनी चाहिए।
अब हम करते हैं लीकेजेस ऑफ मल्टीप्लायर। जो मल्टीप्लायर हैं इसके क्या क्या लीकेजेस हैं। लीकेजेस का मीनिंग क्या है? मल्टीप्लायर प्रोसेस है। अगर हम इन्वेस्टमेंट करते हैं, इन्वेस्टमेंट करने से क्या होती है, हमारी इनकम इंक्रीज होती है। इनकम के टू पार्ट्स हैं, कंजम्पशन और सेविंग। कंजम्पशन करेंगे, कंजम्पशन इंक्रीज होने से मल्टीप्लायर वर्क करेगा। जो पार्ट सेविंग का है वो क्या है, लीकेजेस हैं। तो इसीलिए लीकेजेस क्या होते हैं, that part of income which goes out from the income stream, जो इनकम स्ट्रीम से बाहर चले जाते हैं। जैसे हमने लास्ट सेशन में मल्टीप्लायर प्रोसेस की थी, उसमें change in consumption and change in saving की थी। जो चेंज इन सेविंग का पार्ट है वो क्या हो गया था, वो इनकम स्ट्रीम से बाहर हो गया था, तो वो क्या हो गए, लीकेजेस हो गए। तो जो ऐसे फैक्टर्स हैं जो क्या करते हैं, हमारी इनकम को डिक्लाइन कर देते हैं, responsible factors for the decline in income, तो इसको हम लीकेजेस कहते हैं। तो कौन-कौन से लीकेजेस हैं जिस वजह से हमारी इनकम है वो ज़्यादा इंक्रीज नहीं हो पाती है। तो first one is idle savings. हम सेविंग्स तो करते हैं, ये अच्छी बात है, एक इंडिविजुअल के लिए अच्छी है, लेकिन अगर पूरी इकॉनमी सेविंग्स करने लगेगी तो डिमांड कौन करेगा। एंड सेकंड वन, अगर हम सेविंग्स कर रहे हैं, आइडल सेविंग्स कर रहे हैं, कहीं इन्वेस्ट नहीं कर रहे हैं, तो वो सेविंग्स क्या हो रही हैं, वो सेविंग्स किसी के यूज़ नहीं हो रही हैं। अगर आप मनी को होल्ड कर कर रख रहे हो, अपने पास रख रहे हो, जिसको कहीं भी इन्वेस्ट नहीं कर रहे हो, तो ऐसी सेविंग्स इनकम स्ट्रीम से बाहर होगी। तो ये क्या होगी, लीकेज होगी। जैसे हमारी एक बकेट है, बकेट में एक लीकेज होता है, एक लीक होने की वजह से बकेट खाली हो जाती है, उसी तरह ये मानते हैं जो लीकेजेस हैं इसकी वजह से हमारी इनकम डिक्लाइन करती जाती है। Next one is purchase of shares and government securities. अगर आप कहते हो कि मैं इन्वेस्ट कर रहा हूँ, उससे क्या कर रहे हो, शेयर्स परचेज कर रहे हो, जो गवर्नमेंट सिक्योरिटीज हैं उसको परचेज कर रहे हो, इससे कोई इनकम जनरेट तो नहीं हो रही, कोई इन्वेस्टमेंट तो नहीं हो रही। ये कौन सी इन्वेस्टमेंट होती है, पैसिव इन्वेस्टमेंट होती है। अगर मल्टीप्लाई को वर्क करना है, इसके लिए एक्टिव इन्वेस्टमेंट का होना बहुत ज़रूरी है, जिससे प्रोडक्शन इंक्रीज हो, आउटपुट इंक्रीज हो, एम्प्लॉयमेंट इंक्रीज हो, उसको हम कहते हैं active investment. Next is paying off old debts. अगर मेरे ऊपर कोई पुराना डेट है, अगर मैं उसको रीपे कर दूं, मेरी इनकम जनरेट हुई थी, मैंने इसको एक्सपेंडिचर नहीं किया, इससे क्या किया, पुराना डेट था इसको पे ऑफ कर दिया, तो इससे हमारी कंजम्पशन इंक्रीज नहीं होगी, तो डिमांड भी इंक्रीज नहीं होगी। इंपोर्ट्स, अगर आज के टाइम में हम इकॉनमी की बात करें, कोई भी इकॉनमी क्लोज्ड इकॉनमी नहीं है, हर एक इकॉनमी ओपन इकॉनमी है, ग्लोबलाइजेशन का टाइम पीरियड है। अगर हमारी इनकम इंक्रीज होती है, अगर इसमें मैं अपनी कंट्री के प्रोडक्ट ना परचेज कर कर फॉरेन कंट्री से इंपोर्ट करा लूँ, अगर इंपोर्ट इंक्रीज होंगे, इंपोर्ट इंक्रीज होने से हमारे घर की डिमांड नहीं इंक्रीज होगी। अगर डोमेस्टिक की डिमांड नहीं इंक्रीज होगी तो एम्प्लॉयमेंट भी जनरेट नहीं होगा। Next is excess stock of consumption goods. जो कंजम्पशन गुड्स हैं इसका अगर एक्सेसिव स्टॉक होगा तो क्या होगा, इससे लीकेज माना जाएगा। मान लो डिमांड इंक्रीज होगी, मेरे पास ऑलरेडी इतना ज़्यादा स्टॉक था कि जैसे डिमांड इंक्रीज होती है मैं उसी स्टॉक से डिमांड को मीट कर पा रही हूँ, तो नई प्रोडक्शन नहीं हुई, नया एम्प्लॉयमेंट जनरेट नहीं हुआ, तो इससे क्या हुआ, हमारी income further future income decline कर जाएगी। Next is high liquidity preferences. High liquidity preferences का मीनिंग है अगर हम अपने इनकम को थ्री पार्ट्स के लिए यूज़ करते हैं, transaction motive, precautionary motive and speculative motive. अगर हम हाई लिक्विड मीन्स ज़्यादा अमाउंट कैश में रखेंगे, हम अपने अमाउंट को, हमारी मनी को कैश में रख रहे हैं, तो इसका मीनिंग है जो हमारी इन्वेस्टमेंट होती है वो कम हो जाएगी। इसीलिए हाई लिक्विडिटी प्रेफरेंस नहीं होनी चाहिए। इसीलिए तो आज के टाइम में हम सब कुछ डिजिटलाइज कर रहे हैं, इसीलिए तो हर एक इकॉनमी में क्रेडिट मनी है वो इंक्रीज़ हो रही है, नेट बैंकिंग है वो इंक्रीज़ हो रही है। तो इस तरह डिजिटल मनी की वजह से क्या हो रहा है, जो हाई लिक्विडिटी प्रेफरेंसेस है इसको रिड्यूस किया जा रहा है। Next is price inflation. अगर प्राइसेस इंक्रीज हो गए तो जो मेरी इंक्रीज इनकम थी वो किसके लिए यूज़ हो गई, अपनी पुरानी डिमांड्स को मीट करने के लिए, तो प्राइस इन्फ्लेशन नहीं होना चाहिए। Next is taxation system. मान लो मेरी इनकम इंक्रीज होगी, इनकम के इंक्रीज होने से गवर्नमेंट ने टैक्स इंक्रीज कर दिया, तो मेरी डिस्पोजल इनकम है वो रिड्यूस होगी। अगर डिस्पोजल इनकम रिड्यूस होगी तो इसका कोई बेनिफिट मिलेगा? नहीं मिलेगा। तो इकॉनमी में एग्रीगेट डिमांड भी नहीं इंक्रीज हुई, इनकम भी जनरेट नहीं हुई एंड फर्दर इन्वेस्टमेंट भी नहीं होगी। And last one is undistributed profit of the companies. जितनी भी कंपनीज हैं उन कंपनीज के जो शेयर्स होते हैं उनका जो प्रॉफिट होता है उसका मेजर पोर्शन है वो क्या करते हैं, डिस्ट्रीब्यूट नहीं करते हैं। तो इसीलिए इसको कॉर्पोरेट सेविंग्स भी कहा जाता है। जो चे अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट होता है वो शेयर होल्डर्स को नहीं मिल पाता, जिस वजह से उनकी डिमांड है वो भी इंक्रीज नहीं हो पाती। तो इन सब फैक्टर की वजह से क्या होता है, मल्टीप्लायर प्रोसेस से स्लो हो जाती है। तो इसलिए हम इनको कहते हैं लीकेजेस ऑफ द मल्टीप्लायर। तो आज हमने इस सेशन में इसकी लिमिटेशंस की एंड लीकेजेस की। नेक्स्ट सेशन में हम मल्टीप्लायर के इंपॉर्टेंस करेंगे। होप सो कि आपको ये सेशन अच्छा लगा होगा। अगर आपकी कोई क्वेरी है तो post it comment box and video अच्छी लगी तो please like and share with your friends. Thank you so much and have a nice day.